बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग सीखेंगे Tirmidhi Hadith Hadith नंबर 2416। इसमें बोला जा रहा है कि कोई भी इंसान क़यामत के दिन कोई भी इंसान की कदम तब तक नहीं हिलेंगे, मतलब अल्लाह के सामने से कोई तब तक जा नहीं पाएगा, हिल नहीं पाएगा, जब तक कि अल्लाह को पांच सवालों का जवाब ना दे दे, मतलब पांच चीज़ों का हिसाब ना दे दे। ठीक है, इसके बारे में बोला गया है इस हदीस में। तो तुम लोगों को लर्न है। असहान अरबिक बोलो, अब्दुल्ला इंग्लिश और उर्दू में ट्रांसलेट करो। ओके नाउ आसान
Tirmidhi Hadith Hadith नंबर 2416। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लन तज़ूला कदम इब्न आदम हत्ता युसअल अन खमसिन।
Abdullah,
The feet of the son of Adam shall not move from before his Lord on the day of judgment until he is asked about five things. क़यामत के दिन इब्ने आदम की कदम अपने रब के सामने से हिल नहीं सकते जब तक कि वो पांच सवालों का जवाब ना दे दे।
वेरी गुड। वो पांच क्वेश्चन क्या है आसान?
अन उमरी फीमा अफना, about his life and what he did with it. उसकी ज़िंदगी के बारे में और उसने अपनी पूरी ज़िंदगी कहाँ खर्च की। व अन शबाबी फीमा अबला, about his youth and what he wore it out in. उसकी जवानी के बारे में और उसने अपनी जवानी कहाँ बिताई। वमालिही मिन अइन इक्तसबहु व फीमा अनफक़हु, about his wealth and how he earned it and spent it upon.
उसकी माल के बारे में।
उसकी माल के बारे में और उसने कमाया कहाँ से और खर्च कहाँ पे किया।
वेरी गुड।
व अम्मा अमिला फीमा अलिमा, and what he did with what he knew. जो इल्म हासिल किया उसमें अमल कितना किया।
तो तुम लोग समझ गए कि क़यामत के दिन इन पांचों चीज़ों की हिसाब दिए बिना कोई इंसान की कदम हिल नहीं सकते अपनी जगह से।
हम्म,
और हिसाब कौन लेंगे?
अल्लाह।
अल्लाह। और हिसाब भी कैसा? पहली हिसाब अन उमर ही, पूरी ज़िंदगी का हिसाब।
दूसरा दूसरा सवाल क्या है? वह अनसबा भी ही मतलब जवानी का हिसाब। तुमने अपनी जवानी कहाँ गलाई, कहाँ खर्च की?
पहले पूरा लाइफ।
हाँ गुलछर्रे उड़ाए, उल्टा पुल्टा काम में गए, या नेक काम किए? अमल सालिहात। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड और फोर्थ एक साथ है।
वमालिही वमालिही मिन अइन इक्तसबहु वफ़ीमन फ़कहु
मतलब तुम माल कहाँ से कमाए और खर्च कहाँ पे किए? मतलब हलाल और अच्छे जगह से कमाए और उसका अच्छे जगह में इस्तेमाल किए, या नाजायज़ जगह से कमाए, हराम कमाए। समझ में आया? और उसको हराम में इस्तेमाल किए, खर्च किए। ये दो, कमाने का और खर्च करने का। चार क्वेश्चन हो गया। पांचवा क्वेश्चन
व अम्मा अमिला फ़ीमा अलिमा।
मतलब तुम जो इल्म हासिल किया सारी ज़िंदगी में, उसमें अमल कितना किया? ये इल्म का तो पहाड़ बनाते चले गए और अमल में ज़ीरो। यही है। ओके, तो ये हम लोगों का ख़त्म हो गया, कंप्लीट। तुम लोग समझ गए? चलो अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह।